नमस्कार दोस्तों, vvrclasses में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। देखिए भैया, जैसे हमारी एक टेस्ट सीरीज चल रही थी, आज की वीडियो में हमारे लगभग 25 क्वेश्चन रहेंगे और 25 क्वेश्चन एक वीडियो तो ये आज आपको अभी थोड़ी देर में यानी कि लगभग 10 बजे तक मिल जाएगी और एक वीडियो आपको सुबह 10 बजे तक मिलेगी और एक वीडियो आपको रात 10 बजे तक मिलेगी। तीन वीडियो लगातार है जिसमें कि आपके लगभग 75 क्वेश्चन कवर होंगे। ये वीडियो आपका यूपी टेट, चाहे वो आपका सुपर टेट, चाहे आपका sscgd, चाहे आपका एसआई, यानी कि कोई सी भी जिसमें क्या हिंदी है आपका विषय, उससे संबंधित सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विलोम की दृष्टि से सही नहीं है? अर्थात आपको विलोम शब्द देखना है कि कौन सा सही नहीं है। देखिए, पहला है आपका उत्कर्ष, तो उत्कर्ष का अपकर्ष बिल्कुल ठीक होता है। कीर्ति का होता है अपकीर्ति, ठीक है। आरोह का क्या होता है अवरोह, ठीक है। लेकिन ये जो आपका है सुबुद्धि, तो देखिए सुबुद्धि का होता है आपका क्या, कुबुद्धि। तो इसलिए भाई कौन सा वाला गलत है आपका, तो यानी कि सी। इसका आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य है, यानी कि सभी चैप्टर शामिल है भाई इसमें, किसी को एक को ना समझ कर चले कि बोले हाँ किसी एक टॉपिक वाइज है, बिल्कुल सारे के सारे चैप्टर है। देखिए पहला, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्र वाक्य है? यज्ञ, यज्ञदत्त देव, देवदत्त को व्याकरण पढ़ाता है, मतलब यज्ञदत्त देवदत्त को व्याकरण पढ़ाता है, तो भाई इसमें कौन सा वाक्य है? ये वाक्य हो गया आपका कौन सा, यानी कि अगर जो आप उसकी दृष्टि से देखेंगे क्रिया की, तो क्या पढ़ाता है, बोले जी हो गया आपका, बोले जी व्याकरण पढ़ा रहा। और किसको पढ़ा रहा है, तो बोले जी देवदत्त को पढ़ा रहा है, और देवदत्त को यानी कि द्विकर्मक क्रिया। लेकिन इसे देखें तो वैसे वाक्य कैसा हो गया आपका, सरल या साधारण। अगला, वह उड़ती हुई चिड़िया पहचानता है, सरल या साधारण वाक्य। उसमें न पत्ते थे न फूल थे। अगला है, मैंने सुना है कि आप, आपके देश में अच्छा राज प्रबंधन है। मैंने सुना है कि, यानी कि एक दूसरे पर आश्रित कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी, तो इसलिए चौथा हो गया। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर है तीसरा, वह द्वार द्वार भीख माँगता चलता है, वाक्य में कौन सा कारक है? वह द्वार द्वार भीख माँगता चलता है, तो वाक्य में कौन सा कारक पूछ रहा है मेरे भाई, कारक। तो देखिए कारक जो होता है अधिकरण, अधिकरण की विभक्ति होती है मे कोमा पर, संबोधन की होती है हे अरे ओहो, संबंध की होती है काकी के रा री रे ना नी ने, और लेकिन अपादान क्या होता है से। अब भाई अपादान मतलब अलग तो है नहीं, तो इसलिए अपादान तो कहीं से कहीं तक हो नहीं सकता। संबंध, संबंध किसी दूसरी चीज से जोड़ नहीं रहे, संबोधन हम कर नहीं रहे, तो बचा क्या हमारा? अधिकरण। लेकिन वो कैसे? सवाल ये बनता कि वह द्वार द्वार पर भीख माँगता चलता है, द्वार द्वार पर भीख माँगता चलता है, अर्थात अधिकरण कारक की विभक्ति पर का इसमें मेरे भैया क्या है? लोप है। अगला, निम्न में से किस वाक्य में स्थानवाचक क्रिया विशेषण है? स्थानवाचक क्रिया विशेषण का मतलब है यानी कि जो क्रिया का स्थान बताए, यानी कि स्थान के रूप में क्रिया की विशेषता बताई जाए, वो कहलाता है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जैसे कहा कि बूढ़े धीरे धीरे पैदल चलते हैं। देखिए पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो आपके क्रिया विशेषण होते हैं वो होते हैं मेरे भाई कितने प्रकार के? चार। एक तो होता है कालवाचक, एक होता है स्थानवाचक, एक होता है आपका परिमाणवाचक और एक होता है आपका रीतिवाचक। इस प्रकार से चार होते हैं। तो जो आपका वाक्य है कि वह धीरे धीरे पैदल चलता है, तो धीरे धीरे क्या है भाई? धीरे धीरे तो हो गया आपका क्या, यानी कि चलने का ढंग, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। पुलिस ने अचानक छापा मारा, भाई अचानक मतलब छापा जो मारा है वो कैसा मारा? अचानक, अर्थात रीति हो गया। अगला, उसे इधर उधर मत जाने दें। अगला है वह बहुत अधिक बोलता है, अर्थात कौन सा हो गया? परिमाणवाचक। वह इधर उधर अर्थात देखिए आगे पीछे, इधर उधर, ऊपर नीचे, अंदर बाहर, ये आते हैं तो क्या होता है? स्थानवाचक। तो कौन सा हो गया आपका? तीसरा। अगला देखिए भाई क्वेश्चन है, अगला देखो ये आपका उस, गद्यांश है। गद्यांश को कह रहा है, देखो मैं थोड़ा जूम करके तो पढ़ लें भैया, इसमें बाद में इसके क्वेश्चन पढ़ लेंगे। कहा कि काल, कला और जीवन का संबंध अन्योन्याश्रित है, मतलब अन्य पर आश्रित है, ऐसे कह दें। कलाकार कल्पना अपना यथार्थ का समन्वय कर समाज में समक्ष आदर्श प्रस्तुत करता है। इसी कारण जीवन का कला के स्वरूप का व्यापक प्रभाव पड़ता है। कलाकार जीवन के यथार्थ रूप को ही चित्रित नहीं करता, वरना वह आदर्श रूप में भी प्रस्तुत करता है। इस प्रकार जीवन का कला पर और कला का जीवन पर व्यापक प्रभाव पड़ता है। कलावाद अर्थात कला, कला के लिए संबंधित विचारों में जीवन के लिए उपयोगी कला ही श्रेयस्कर मानी गई है। अर्थात इसके बाद कह रहा है कि कला और जीवन अन्योन्याश्रित है का तात्पर्य है, अर्थात यानी कि क्या है भैया, यानी कि दोनों के दोनों एक दूसरे पर क्या है, आश्रित हैं। अब एक दूसरे पर आश्रित हैं तो भाई आंसर कौन सा होगा, पहला होगा। अगला देखिए कि कौन सी कला श्रेष्ठ मानी गई है, कौन सी कला श्रेष्ठ मानी गई है, जो कल्पना पर आधारित हो, जो जीवन उपयोगी हो, जो कलावाद पर आधारित हो, या जो प्रकृति का चित्रण, जो जीवन उपयोगी हो। तो इसका कौन सा, बी। भाई अगर क्लियर ना हो पाया हो तो आप वीडियो को बैक करें, बैक करने के बाद गद्यांश पढ़ें, गद्यांश पढ़ने के बाद जो क्वेश्चन करे हैं उन्हें देखें। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चांदनी चौक में कौन सी संज्ञा है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक या फिर जातिवाचक या भाववाचक। अब देखिए इनमें से ये चार है। अब चारों में से चांदनी चौक पूछा है। अब भैया इसमें से देखना है तो चांदनी चौक है एक विशेष जगह का नाम, और जब भी बताया था किसी सड़क का नाम दे दे, किसी चौराहे का नाम दे दे, किसी गांव का नाम दे दे, किसी शहर का नाम दे दे या किसी देश का, तो हमेशा संज्ञा कौन सी होती है, व्यक्तिवाचक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उपचारात्मक शिक्षण का आधार निम्न में से कौन सा है। देखिए उपचारात्मक शिक्षण का मतलब है यानी कि जब क्या समस्याओं को क्या करा जाए, उनका उपचार करा जाए, तो उनका क्या है भाई, उनका निदान निकालना, अर्थात निदानात्मक परीक्षण। अगला सुम्मिलित कीजिए। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही जबरदस्त भाई, ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे इसे। देखिए क्या है कि सत्यार्थ प्रकाश, यानी कि इन्हें बताना है मिलाकर, इसके भैया नीचे क्या है आंसर है आपके। सत्यार्थ प्रकाश किसकी, नाभादास की है, रामचरितमानस तुलसीदास की है, सूरसागर दयानंद सरस्वती की है, भक्तमाला तुलसीदास की है। अर्थात मेरे भैया इन्हें मिलाना है, और मिलाना है तो देखो अब कैसे मिलाना, अब तुम देखो। देखिए इतना पता है कि दयानंद सरस्वती की कौन सी है आपकी, दयानंद सरस्वती की है सत्यार्थ प्रकाश। इसके बाद जो आपका भैया ये रामचरितमानस किसका है, रामचरितमानस, रामचरितमानस किसकी भैया, तुलसीदास। इसके बाद जब दो मिल गए तो पहले का तीसरा होना चाहिए, तो पहले का तीसरा तो आपका किसी ऑप्शन में है क्या, पहले का तीसरा भाई पहले ऑप्शन में है, दूसरे का कौन सा भाई आपका होना चाहिए, चौथा, तो वो पहले ही ऑप्शन में है। और लेकिन भैया तीसरा अगर पता हो, देखिए सूरसागर किसकी है भैया, ये सूरदास की है। अब जब सूरदास की हो गई तो इसके बाद में भाई चौथा, चौथा बचा, तो चौथा यानी कि भक्तमाला किसकी है, नाभादास, तो इसलिए इसका आंसर कौन सा हो जाना चाहिए, ए हो गया। अगला क्वेश्चन क्या निम्न में से भाववाच्य का उदाहरण है? देखिए भैया इसके भी चार ऑप्शन है। निम्न में से भाववाच्य का उदाहरण है तो पहला है पहला है कि उससे बैठा नहीं जाता है, पूछ रहा उससे बैठा नहीं जाता अर्थात हमसे बैठा जाता है या उनसे नहीं बैठा जाता या हमसे, तो भाई इसलिए पहला वाला कौन सा आपका भाववाच्य है। अगला देखिए, राम से खाया नहीं जाता, सीता से नहीं खाया जाता, बच्चों से नहीं खाया जाता, अर्थात ये भी कौन सा हो गया भाववाच्य। राम पत्र लिखता है, अगर भाई क्या करें सीता पत्र लिखती है तो इसका मतलब इसमें कौन सा कृतवाच्य, इसलिए दूसरा तीसरा नहीं हो सकता। सीता पुस्तक पढ़ती है, राधा पुस्तक पढ़ती है, ऐसा कर दोगे तो, तो वही रहेगा। अगर आप कर दें कि राम पुस्तक पढ़ता है तो इसलिए भाई दोनों के दोनों कौन से वाच्य हैं, कृत, इसलिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा डी, अर्थात एक व दो दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिट्टी का माधव होने का अर्थ है, यानी कि मिट्टी का माधव, तो भाई मिट्टी का माधव अर्थात कृष्ण की मूर्ति, बहुत ही मूर्ख समझदार होना, मिट्टी की मूर्ति। तो देखिए भाई मिट्टी की मूर्ति तो नहीं होगा, कृष्ण की मूर्ति नहीं होगा, या तो बहुत ही मूर्ख होगा या बहुत ही समझदार होना। देखिए मिट्टी का माधव होना अर्थात बहुत ही मूर्ख होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि तदित का संधि विच्छेद क्या है। तो देखिए तदित का जो होगा तो भाई इसे अगर हम तोड़ें तो क्या होगा, तत्धन क्या निकलेगा आपका, हित निकलेगा, तत्धन हित अर्थात यानी कि तदित। इसके बाद व्यंजन संधि का भी प्रयोग है भाई इसमें साथ के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आपको इसमें से अलंकार बताना है, अलंकार बताना है। क्वेश्चन है कि बिन घनश्याम धाम ब्रज मंडल में, बिन घनश्याम धाम ब्रज मंडल में उधो नित बरसती बसा की, बस्ती बाहर बसा की, इसमें अलंकार है। तो भाई इसमें अलंकार बताना है तो कौन सा होगा, तो देखिए इसमें कौन सा अलंकार है आपका, तो वो अलंकार है आपका रूपक। नेक्स्ट कह रहा है कि तत्सम और तद्भव का कौन सा युग्म सही है, अर्थात यानी कि बाकी सारे गलत है, एक ही सही होगा, यानी कि कुछ ही अर्थात कोक। अगला है कपित्थ्य अर्थात कैत, कराट अर्थात कढ़ा, अगला अष्ट अर्थात आठ, तो यानी कि कौन सा कुछ ही अर्थात यानी कि क्या कोक, ये आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित शब्दों में से किसमें उपसर्ग का निर्देश अशुद्ध है, उपसर्ग का निर्देश अशुद्ध है। तो देखिए अधधन सेरा भाई ठीक लग रहा है, उतधन गरीब अर्थात उदग्रीव यानी कि तय का दय हो गया व्यंजन संधि से, निमधन अज्जित निमज्जित ये तो ठीक लग रहा है सब, निखरा नीधन खरा, हाँ भैया हाँ, बात समझ में आई थोड़ी सी। ये तीसरा गलत होगा, क्यों? यानी कि नीतो होगा उपसर्ग और यानी कि आपका मैं आधा जय जय ई तय, ये क्या होगा आपका, यानी कि मूल शब्द, तब जाके क्या बनेगा आपका निमज्जित, अर्थात कौन सा इसका आंसर होगा सी, ये भैया गलत है। इसके बाद देखें नेक्स्ट, किस शब्द में तत्पुरुष समास है? तत्पुरुष समास अर्थात वो यानी कि देखें पीताम्बर, पीताम्बर आपका बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। त्रिभुवन देखें तो त्रिभुवन आपका किन से का द्विगु समास का उदाहरण है। और क्या है दौड़ धूप, अर्थात दौड़ धूप भाई ये क्या है आपका दौड़ धूप, यानी कि नहीं इसका भी नहीं हो रहा कोई सामासिक विग्रह ऐसा। मधुमक्खी, हाँ मधु की मक्खी, अर्थात यही तत्पुरुष समास, अर्थात संबंध कारक तत्पुरुष समास। नेक्स्ट, सिर पर सवार होना मुहावरे का अर्थ है। सिर पर सवार होना मुहावरे का अर्थ है भाग जाना, मरने मारने पर उतारू होना, पीछे पड़ना या बाधक होना। तो भैया क्या है कि सिर पर सवार होने का अर्थ है तो देखिए पीछे पड़ना, यानी कि सिर पर सवार होना, सवार रहना, अर्थात यानी कि क्या हो गया, पीछे पड़ना। बोले मेरे सिर पर बैठ जा, जैसे क्या करें। आगे नेक्स्ट, वह बहुत अच्छा लड़का है, वाक्य में सर्वनाम है, अर्थात अनिश्चयवाचक, भैया ये तो हो ही नहीं सकता कहीं से कहीं तक। संबंधवाचक ना भैया ये भी नहीं हो सकता। निजवाचक ये भी नहीं हो सकता, अर्थात बना कौन सा आपका निश्चयवाचक। नेक्स्ट चले, मनोहर जीवन भर पूरा सुख भोगता रहा, इनमें से कौन सा विशेषण है? गुणवाचक कहीं से कहीं तक नहीं, सार्वनामिक हो ही नहीं सकता, संख्यावाची यही नहीं बचा कौन सा, परिमाणवाचक। नेक्स्ट चलें भैया, ऑप्शन खत्म करके करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए ये दोबारा हो गया क्वेश्चन रिपीट, चलो अब कितनी बार आएंगे ये। नेक्स्ट चलें, देखिए निम्नलिखित ध्वनियों की निम्नलिखित ध्वनियों की निर्दृष्टि विशेषताओं में से कौन सा अशुद्ध है? अर्थात जो आपका ऑप्शन ए है वो कह रहा है कि तय अल्पप्राण और दंत्य है, बिल्कुल सही बात। देखो जब भी इस तरीके के क्वेश्चन मेरे भाई आपको देखने को मिले तो हमेशा एक कोशिश करना कि देखे कि पहले तो जो दंतीय लिख रहे हैं आपके ओष्ठीय, तालव्य और कंठीय, इन्हें पहचानो। बोले जी ख कंठीय है बिल्कुल ठीक है, छ तालव्य है बिल्कुल ठीक है, मैं क्या होता है ओष्ठीय, क्योंकि पैप है बै है मैं। अब इसके बाद तय कैसा है, तय थ द ध न दंतीय, अर्थात यहाँ से आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा। अब क्या करें, अल्पप्राण देखें तो अल्पप्राण जो होता है वो होता है वर्ग का तीसरा चौथा, वो पह, वो सॉरी वर्ग का पहला तीसरा और कौन सा पांचवा। महाप्राण होता है दूसरा और कौन सा आपका चौथा।
तो जो तय है वो आपका वर्ग का पहला वर्ण है, इसका मतलब ये बिल्कुल ठीक है। अशुद्ध बताना है आपको कि अगला है मैं ओष्ठीय, तो भाई क्या है? सैघोष। तो सैघोष कौन सा होता है? प्रत्येक वर्ग का पहला व दूसरा। तो देखें, ओ सॉरी, पहला पहला व दूसरा होते हैं आपके एघोष, और भैया आपका तीसरा, चौथा और पांचवा होते हैं कौन से? सैघोष। तो भाई पांचवा है तो सैघोष, ये भी बिल्कुल ठीक है। अगला है चय, चय तालव्य महाप्राण, नहीं भैया चय वर्ग का पहला है और महाप्राण कौन सा होता है? दूसरा और चौथा, तो इसलिए कौन सा आपका तीसरा गलत है। चौथा क्या? ख महाप्राण बिल्कुल ठीक है, दूसरा है, तो इसलिए आपका आंसर कौन सा हो जाना है? तो मेरे भाई आपका आंसर हो जाना है तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बाण का पर्यायवाची नहीं है, अर्थात बाण के तीन इसमें पर्यायवाची हैं, एक पर्यायवाची नहीं होगा। आसुग, सारंग, श्लीमुख, अगला है विसिक। तो भाई कौन सा नहीं होगा? सारंग नहीं होगा, इसलिए इसका आंसर कौन सा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिभुवन में समास है, तो त्रिभुवन अर्थात यानी कि अभी पीछे क्वेश्चन भी आया था, त्रि अर्थात तीन भुवन, यानी कि तीन भुवन का समूह, अर्थात कौन सा समास हो गया? द्विगु समास। इसके बाद में भाई आपका जो लास्ट क्वेश्चन है वो है आपका कि अंगना का अर्थ है, अंगना का अर्थ है, जो अंगना कहते हैं आप सोचेंगे आंगन, बिल्कुल नहीं होगा भाई, न जान, न जाना, ये भी नहीं, विकलांग ये भी नहीं, अर्थात अंगना अर्थात इसका जो अर्थ होता है वो क्या होता है? स्त्री। तो देखिए भाई अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मेरे भाई जो लोग वीडियो देखते हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाई।